नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Kundan और स्वागत करता हूं आपका हमारे इस YouTube channel updates with Kundan में। दोस्तों, कल मैंने आपको अपना IBPS PO pre का score card दिखाया था। आज मैं आपको अपना IBPS PO mains 2020 का score card शो कर रहा हूं। तो यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं, मेरा नाम है यहाँ पे Kundan कुमार एंड ये एग्ज़ाम हुई थी 4 फरवरी 2021 को और मैं ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ। तो चलिए अब score card को देखते हैं, मार्क्स डिटेल सब्जेक्ट वाइज। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर रीजनिंग में सेक्शनल कट ऑफ ओबीसी की 3.75 गई थी एंड मेरे मार्क्स हैं 11.50। अटेम्प्ट किए थे मैंने टोटल क्वेश्चन 16, लेकिन कुछ गलत हुए होंगे इसलिए 11.50 हैं। टोटल क्वेश्चन रीजनिंग में मैं बता दूं कि Mains में 35 होते हैं एंड टोटल 60 मार्क्स का वेटेज होता है रीजनिंग का। कुछ क्वेश्चंस इसमें 2 मार्क्स के होते हैं, कुछ क्वेश्चन 1 मार्क्स के होते हैं। चलिए मैं नेक्स्ट बात करूं जनरल इकोनॉमी और बैंकिंग एंड जिसको करंट अफेयर्स का भी सेक्शन बोला जाता है। तो इसमें मेरे मार्क्स आए हैं 16.25 एंड 6.25 इसकी सेक्शनल कट ऑफ रखी गई थी। अटेम्प्ट की बात करूं तो अटेम्प्ट मेरे इस बार 20 थे। I think इसमें 3 क्वेश्चन रॉन्ग हुआ है इसलिए 16.25 आया है। प्रत्येक क्वेश्चन इसमें 1 मार्क्स का होता है और टोटल 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के होते हैं। इंग्लिश की बात करूं अब तो इंग्लिश में टोटल क्वेश्चन 35 होते हैं Mains में एंड 40 मार्क्स का होता है। कुछ क्वेश्चन एक मार्क एक मार्क्स के होते हैं, कुछ क्वेश्चन 2 मार्क्स के। सेक्शनल कट ऑफ इस बार ओबीसी की इंग्लिश की 8.50 गई थी जिसमें मेरे मार्क्स आए 10.25। अटेम्प्ट मैंने किए थे टोटल 17 क्वेश्चंस। अब आगे डेटा इंटरप्रिटेशन की बात करें जो कि क्वांट का सेक्शन भी बोल सकते हैं, तो इसमें एक सेक्शनल कट ऑफ इस बार 5.75 गई थी ओबीसी की एंड मेरे मार्क्स हैं 12.75। टोटल अटेम्प्ट की बात करूं तो इसमें मेरे टोटल अटेम्प्ट इस बार 18 थे। और इसमें मैं बता दूं कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 35 होता है क्वांट में और जो कि 60 मार्क्स का होता है। आगे मैं इंग्लिश राइटिंग एसे की बात करूं तो इसमें आउट ऑफ 25 मुझे 15.50 मार्क्स मिले हैं। मैंने लेटर को 220 वर्ड्स में लिखा था, सॉरी लेटर को 150 वर्ड्स में लिखा था एंड एसे को 220 वर्ड्स में लिखा था। तो मेरे मार्क्स आए हैं 15.50।
ओवरऑल कट ऑफ इस बार 78.63 रखी गई थी आउट ऑफ 225 ओबीसी के लिए, जिसमें मेरे मार्क्स आए हैं sixteen sixty six point two five, almost बारह मार्क्स कम रह गए। फ्रेंड्स, अगर आपने भी Mains दिया था तो आपके स्कोर जो भी आए हैं शेयर कर सकते हैं आप कमेंट बॉक्स में। अगर आपने क्लियर किया है तब भी या क्लियर नहीं किया है तब भी आप शेयर कर सकते हैं। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।